Hello and welcome in multipleclasses. Today we discuss about the mensuration of class 8th NCERT. पहले हम मेंसुरेशन में कुछ अपने जो हमारे फार्मूले यूज़ हो रहे हैं उनका हम देख लेंगे। फार्मूला क्या है, किस स्ट्रक्चर के कौन से फार्मूले हैं और किस स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं। जैसे कोई अगर ऐसी साइड है जिसकी अपोजिट फेसेस पैरेलल हैं, उसके लेंथ अलग हैं, जैसे ये एल चेंज है और ये भी चेंज है, तो उसको हम रेक्टेंगुलर बोलते हैं। और इसका एरिया क्या होगा, A into B. Just like ये है स्क्वायर जिसकी ऑल साइड सेम होते हैं। स्क्वायर का एरिया क्या होता है, ए स्क्वायर। और ये हमारा है ट्रायंगल। ट्रायंगल में बी अगर बेस हो, एच हाइट हो, तो इसका जो एरिया होता है हाफ बेस इंटू हाइट। अब ये हमारा आ गया पैरेललोग्राम। अगर ये पैरेललोग्राम जो होता है deform form of the rectangle होता है, इसके भी अपोजिट साइड सेम होते हैं, ठीक। और अगर ये बेस बी है और हाइट एच है, एच, एच हाइट क्या है बेटा, परपेंडिकुलर हाइट है, तो इसको हम पैरेललोग्राम का एरिया क्या होगा, बेस इंटू हाइट। ऐसे अगर सर्किल है, सर्किल की अगर रेडियस आर है तो सर्किल का जो एरिया होगा वो पाई आर स्क्वायर होगा बेटा, ठीक है। तो फिर से रिकॉल कर देंगे, रेक्टेंगल का area A into B, square का एरिया ए स्क्वायर, ट्रायंगल का area half base into height, parallelogram का एरिया बेस इंटू हाइट और सर्किल का एरिया पाई आर स्क्वायर बेटा, ठीक है। अब हम आ जाते हैं अपने सवालों पे। तो 11.1 में जो जो सवाल दिए हैं बेटा हम उसको सॉल्व करेंगे। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है बेटा। A square and rectangle filled with the measurement as given, the figure had been the same perimeter. इनका जो पेरीमीटर है बेटा सेम है, तो which should has the large area, which should has the large area. पहले बेटा हम तुमको पेरीमीटर बता देते हैं। पेरीमीटर क्या होता है, जो सराउंडिंग लेंथ होती है किसी भी स्ट्रक्चर की, जो सराउंडिंग लेंथ होती है, लेंथ जैसे ये एल हो गया, अगर ये बी हो गया तो ये भी एल हो गया, ये बी हो गया, ये तीनों ये चारों का सम कर देंगे, L plus B plus L plus B, तो क्या हो जाएगा two L plus two B, तो टू कॉमन हो जाएँगे तो एल प्लस बी। इसी तरीके से पेरीमीटर आता है, कोई भी हो, अगर जैसे हम ये ले ले रहे हैं ट्रायंगल, ये ए है, ये बी है और ये सी है, तो ट्रायंगल का पेरीमीटर क्या हो जाएगा, A plus B plus C हो जाएगा बेटा, ठीक है। अब आते हैं हम अपने सवाल पे बेटा। तो बोल रहा है इनका जो पेरीमीटर है, इनका जो पेरीमीटर है दोनों का सेम है बेटा। तो बोल रहा है which field has the large area, the perimeter of perimeter of square equal to perimeter of perimeter of rectangle बेटा, ठीक है।
पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर क्या होता है बेटा, ये होगा टू ए फोर ए हो जाएगा बेटा, तो हो जाएगा four into sixty equal to, ये एल है, ये बी है, ये बी है, इसको मैं बी मान ले रहा हूँ, ये एल हो जाएगा, ये बी हो जाएगा, तो ये दोनों तो सेम हो गए, तो यही ऊपर वाला two L plus eighty plus B, ठीक है बेटा। टू से ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा one twenty equal to eighty plus B बेटा, एट्टी इधर चला जाएगा तो बी इक्वल टू हो जाएगा वन ट्वेंटी, ये पॉजिटिव है इधर जाएगा निगेटिव हो जाएगा माइनस एट्टी, तो हो जाएगा B equal to forty metre बेटा, ठीक है। अब बोल रहा है which have the larger area, तो area of, area of square, area of square, area of square क्या होता है बेटा, ए स्क्वायर। ए स्क्वायर में क्या हो जाएगा, जो इसका सिक्सटी इंटू सिक्सटी बेटा क्या हो जाएगा, सिक्सटी सिक्स या थर्टी सिक्स और ये जीरो जीरो। फिर सेकंड में हमारा क्या हो जाएगा बेटा, area of, area of rectangle, ठीक है बेटा, या तो रेक्टेंगुलर शेप जो भी आप कह सकते हैं, ये होता है एल इंटू बी, अभी हमने पीछे पढ़ा है। तो यहाँ एल हमारा क्या है एट्टी और बी हमारा क्या आया अभी अभी आया है forty, L into B forty, तो ये हो गया एट फोर जा थर्टी टू, ये मीटर स्क्वायर बेटा, ये भी मीटर स्क्वायर। तो आप देख सकते हैं area of square is greater than, तो स्क्वायर की area of square is greater than area of rectangle, ठीक है बेटा। ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया। अब आते हैं बेटा हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है ध्यान से देखिए। Mister Kaushik has a square shaped structure, इनका एक प्लॉट है, इसमें से इन्होंने इतना हाउस बना दिया, ठीक है। तो हाउस के बाद ये बोल रहे हैं कि ये जो हमारा पोर्शन बचा है ये इनका क्या है, गार्डन का, डेवलप अ गार्डन। और ये गार्डन का पर स्क्वायर मीटर जो स्क्वायर है फिफ्टी फिफ्टी फाइव रुपये पर मीटर स्क्वायर इस पे हमारा चार्ज लगता है बेटा। तो पहले हम क्या करेंगे बेटा, बड़ा वाला जो रेक्टेंगल है उसका एरिया निकालेंगे, फिर छोटे वाले बड़ा वाला स्क्वायर है बेटा, बड़े वाले स्क्वायर में से अंदर वाला जो रेक्टेंगल है उसको माइनस कर देंगे, तो ये हमको सराउंडेड का ये वाला एरिया मिल जाएगा, ठीक है। और इसी वाले एरिया में पर मीटर स्क्वायर जितना चार्ज हो रहा है तो जितना आएगा उस एरिया में फिफ्टी फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे, वो हमारा हो जाएगा आंसर। तो पहले हम लार्जर स्क्वायर का Area of, area of larger square बेटा। तो एरिया क्या होता है बेटा स्क्वायर का, ए स्क्वायर क्या होता है, ए स्क्वायर। तो क्या हो जाएगा twenty five into twenty five, तो हो जाएगा six twenty five metre square, छः सौ पच्चीस, six twenty five metre square. ठीक है बेटा। अब area of, area of rectangle, rectangular shape, ठीक है बेटा। तो क्या हो जाता है एल इंटू बी, हमारा एल क्या है यहाँ पे, ये है ट्वेंटी और बी क्या है fifteen, twenty into fifteen, fifty two जा थर्टी, तो हो जाएगा थ्री हंड्रेड बेटा, थ्री हंड्रेड मीटर स्क्वायर। तो रिमेनिंग पार्ट क्या हो जाएगा बेटा, रिमेनिंग पार्ट, रिमेनिंग पार्ट क्या हो जाएगा बेटा, equal to area of square minus area of rectangular shape. ठीक है बेटा। तो एरिया ऑफ स्क्वायर कितना है बेटा, six, area of square six twenty five metre square minus three hundred, तो क्या हो गया बेटा ये three twenty five metre square. अब बोल रहा है पर मीटर स्क्वायर, वन मीटर स्क्वायर में जो चार्ज है बेटा वो कितना है, फिफ्टी फाइव रुपीज़। तो इतने मीटर स्क्वायर में कितना चार्ज होगा, थ्री इंटू फिफ्टी फाइव। हम इसको मल्टीप्लाई कर लें यहाँ रे बेटा, इंटू फिफ्टी फाइव बेटा, फाइव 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 जा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू जा टेन, टू कैरी, फाइव वन जा फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, सिक्सटीन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और ये सिक्सटीन बेटा, ये हमारा फाइव हो गया, सेवन एट सेवन वन, तो हमारा ये आ जाएगा seven thousand eight hundred seventy five rupees बेटा। ठीक है, अब हम आते हैं थर्ड क्वेश्चन पे बेटा। थर्ड क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, the shape of garden in rectangular at the middle and the semi circle at the end, so in the diagram find the area and the perimeter of the garden. हमको एरिया चाहिए और पेरीमीटर। एरिया में क्या हो जाएगा बेटा, जब ये टोटल जो हमारा ये यहाँ से लेके यहाँ तक ट्वेंटी है और ये हमारा जो है सेवन सेंटीमीटर है, ये सेंटीमीटर है तो ये बोल रहा है डायमीटर है, तो ये हाफ कितना हो जाएगा थ्री पॉइंट फाइव, मीटर। ठीक है बेटा, तो यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है ये भी कितना होगा, यहाँ से यहाँ तक मान लीजिए तो ये भी रेडियस है, ये थ्री पॉइंट फाइव मीटर हो जाएगा, और यहाँ से यहाँ तक ये भी हमारा हो जाएगा थ्री पॉइंट फाइव मीटर। ठीक है बेटा, तो जब ये जो एल हमको निकालना होगा तो हम ये क्या करेंगे, twenty minus L of length of rectangle equal to क्या हो जाएगा हमारा, twenty minus thirty five, three point five minus three point five दो बार, तो क्या हो जाएगा बेटा, ट्वेंटी माइनस सेवन हो जाएगा थर्टीन मीटर। ये हमारा हो गया थर्टीन मीटर। हमको ये एल मिल गया, अब ये हमको बी सेवन मिला ही था बेटा। तब हम इसको क्या करेंगे, अब इसके बाद बोल रहा है पहले हमको एरिया निकालना है, फिर हमको क्या निकालना है, पेरीमीटर निकालना है। तो पेरीमीटर में तो कोई दिक्कत, पहले एरिया में क्या हो जाएगा, area of middle rectangle and area of two semi circle. Area of semi circle क्या होता है बेटा, एरिया ऑफ सेमी सर्किल जो होता है, सेमी सर्किल सर्किल का हाफ होता है, तो सर्किल का टू पाई आर होता है, तो इसका सॉरी पाई आर स्क्वायर होता है, pi r square by two हो जाएगा बेटा, pi r square by two. लेकिन कितने हेमिस्फीयर हैं, तो, तो सम, टू हेमिस्फीयर हैं, तो टू का दोनों का फिर दो बार सम हो जाएगा, ये बाई टू और ये बाई टू, क्योंकि सर्किल का जो एरिया होता है वो पाई आर स्क्वायर होता है, तो यहाँ क्या है सेमी सर्किल, तो ये सेमी मतलब हाफ, तो pi r square by two एक का, फिर pi r square by two दूसरे का, तो टोटल क्या हो जाएगा पाई आर स्क्वायर. और एरिया ऑफ हम इसका जानते ही हैं रेक्टेंगल का, रेक्टेंगल का क्या होता है बेटा, area of rectangle equal to L into B. अब इन दोनों का टोटल एरिया क्या हो जाएगा, दोनों का सम, टोटल एरिया क्या हो जाएगा बेटा, दोनों का sum, L into B plus pi r square. अब दोनों की वैल्यू पुट करते हैं, एल कितना है ट्वेंटी और बी कितना है सेवन, और पाई बाईस बटा twenty two by seven into three point five R three point five दो बार है बेटा, यहाँ हमने आपको बताया था ये थ्री पॉइंट फाइव है, तो ये सेवन ये पॉइंट फाइव हो जाएगा बेटा, ये वन फोर्टी हो गया, ये हो गया फाइव से हम इसमें मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं, ये हो जाएगा इलेवन, ये आएगा अपना वन हंड्रेड टेन, तो एक पॉइंट पे जीरो लग जाएगा, तो eleven into three point five, फिर इसको मैं इलेवन फाइव जा fifty five, five carry eleven three जा थर्टी थ्री, थर्टी थ्री में फाइव करेंगे तो बेटा थर्टी एट आ जाएगा, प्लस वन फोर्टी बेटा। इसको ऐड कर देंगे तो ये कितना आ जाएगा, point five eight four three seven फिर one, one seventy eight point one seventy eight point five centimetre square. ये हमारा आ गया बेटा, क्या आ गया हमारा एरिया आ गया। अब इसके बाद हमको क्या मिलना चाहिए, हमको क्या चाहिए, पेरीमीटर। क्या चाहिए, पेरीमीटर। एरिया का टू, ये क्या हो जाता है, जो स्क्वायर का होता है टू एल प्लस बी होता है, और वो जाहिर सी बात है जब सर्किल का टू पाई आर होता है तो इसका क्या हो जाएगा बेटा, हेमीस्फीयर का पाई आर, और कितने हैं दो, pi r plus pi r तो हो गया two pi r. Value put करते हैं, टू एल कितना है सेवनटीन, आर कितना नहीं, एल कितना है बेटा, ओहो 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 थोड़ा सा गलत हो गया बेटा, एल हमारा यहाँ पे थर्टीन है बेटा, एल हमारा यहाँ पे थर्टीन है, तो यहाँ से फिर यहाँ हमारा आ जाएगा, इसको थोड़ा सा ऐसे कट करते हैं, एल हमारा कितना है थर्टीन, थर्टीन सेवन जा आ जाएगा हमारा नाइन्टी वन, और ये प्लस कितना आया था थर्टी एट पॉइंट फाइव, तो इसको ऐड करने पे नाइन आ जाएगा, ये ट्वेल्व हो जाएगा, ये twelve one twenty nine point five आ जाएगा बेटा, ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर। अब यहाँ हमारा क्या था, ये हमारा थर्टीन, ये हमारा थर्टीन है बेटा, ये हमारा क्या है thirteen plus seven plus two pi r, two into twenty two by seven R three point five. अब बेटा इसको आप कैलकुलेट कर लीजिए, अगर आपको ना समझ में आए तो आप फिर से हमको बताइएगा, ठीक है बेटा। आगे चलते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन का है, a floor tight, a flooring tile has a shape of parallelogram है बेटा, ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर का बेस है, टेन सेंटीमीटर उसकी हाइट है, और एक टेन इस जो एक तो बड़ा सा एक such tiles are required to एक फ्लोर है जिसका एरिया क्या है one thousand eighty metre square है, और बोल रहा है one thousand eighty metre square है, उसको बोल रहा है करने के लिए कितने हमको ऐसे रेक्ट पैरेललोग्राम की ज़रूरत होगी। तो पहले क्या करेंगे हम, area of parallelogram, area of parallelogram लेंगे, ठीक है बेटा, और इस एरिया से टोटल में डिवाइड कर देंगे तो हमको एन निकल आएगा। तो एरिया ऑफ पैरेललोग्राम क्या है, अभी आपने पढ़ा है क्या था बेटा, बी इंटू एच। बी क्या है, बेस, बेस कितना है 24, एच कितना है 10, ठीक है बेटा। तो ये हो गया 240 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। 1 मीटर में कितना, 100 सेंटीमीटर, और 1 मीटर में 100 सेंटीमीटर, 100 सेंटीमीटर, ये क्या है मीटर स्क्वायर। तो जाहिर सी बात है मीटर स्क्वायर मतलब 100 इंटू 100, तो हो जाएगा बेटा 14000, इतने से इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये सेंटीमीटर में हो जाएगा। एन क्या हो जाएगा, area of floor upon area of parallelogram, ठीक है बेटा। एरिया ऑफ फ्लोर क्या है, ये मीटर में है तो इसको सेंटीमीटर में क्या बताया, 180 इंटू 1 10,000 बेटा, ठीक है, अपान 240, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कैंसिल। अब इसको 24 से डिवाइड करते हैं बेटा, 24 डिवाइडेड 1080, ये कितनी बार जाएगा बेटा, फाइव टू जा टेन, फाइव फोर बार जाएगा, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर फोर जा सिक्सटीन नाइन्टी सिक्स, ये हमारा आ गया 210, फिर 5 120 कैंसिल, हमारा आ गया 45 इंटू 10030, मल्टीप्लाई कर देंगे तो 45,000, 45,000 हमको पैरेललोग्राम की ज़रूरत होगी इसको बनाने के लिए, ठीक है बेटा। अब हमको कुछ स्ट्रक्चर दिए हुए हैं, उनके सरकमफेरेंस पूछ रहे हैं। एक चींटी है डिफरेंट टाइप ऑफ स्ट्रक्चर बना रही है, उस स्ट्रक्चर का हमको सरकमफेरेंस पूछ रहा है। अगर ये बेटा, ये क्या है हमारा सेमी स्फीयर, सेमी सर्किल है, सॉरी सेमी सर्किल है। सेमी सर्किल का ये हमारा क्या है, डायमीटर है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, रेडियस। आर इक्वल टू क्या होता है बेटा, डी बाई टू। डी कितना है, 2.8 बाई टू कर देंगे तो क्या हो जाएगा, 1.4 सेंटीमीटर। और अभी हमको आपको हमने बताया था सरकमफेरेंस का फार्मूला ऑफ सेमी सर्किल होता है पाई आर. सर्किल का होता है बेटा टू पाई आर, सेमी मतलब आधा बाई टू, तो हो जाएगा पाई आर. तो पाई कितना है twenty two by seven, R कितना है बेटा वन पॉइंट फोर, डिवाइड कर देंगे तो ये हो जाएगा twenty two into point two आ जाएगा four point four centimetre perimeter of circumference of या पेरीमीटर ऑफ सेमी सर्किल। अब यहाँ बेटा एक सेमी सर्किल है, ठीक, फिर ये लेंथ है, ये है और ये है। मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया था कि जो हमारा सरकमफेरेंस है ये सराउंडिंग लेंथ होती है, सराउंडिंग लेंथ होती है। तो इसका हमको पता है ये हमारा हो जाएगा पाई आर, फिर इसको ऐड कर देंगे, फिर इसको ऐड कर देंगे, फिर इसको ऐड कर देंगे, टोटल हमको वैल्यू मिल जाएगी। तो ये हमारा क्या है, अगर हम इन स्ट्रक इन दिस फिगर सरकमफेरेंस हो जाएगा, circumference of this structure equal to circum, uh, perimeter of hemi circle या semi circle plus L one L two plus L three, L one L two plus L three, L one L two plus L three. ये क्या हो जाएगा, ये हमारा टोटल कितना है बेटा टू पॉइंट एट, तो ये हमारा हो जाएगा by two one point four centimetre, twenty two by seven pi R one point four L one point five plus two point eight plus ये कितना है one point five plus one point five, ये point two four point four three two point eight इसको ऐड कर दिया plus five point eight four point four eight four चार ट्वेल्व वन कैरी और ये टेन सेंटीमीटर। इसमें भी वही है बेटा सेमी सर्किल, तो pi R plus L one plus L two. Circumference of this figure equal to pi r L one plus L two. Pi r कितना है बेटा, pi twenty two by seven, R इसका आधा हो जाएगा वन पॉइंट फोर सेंटीमीटर, तो one point four plus two plus two four point four plus four eight point four centimetre.
तो बेटा ये हमारा एक्सरसाइज, कौन सा एक्सरसाइज था, 11.1 mensuration का कंप्लीट हो गया बेटा। अगर आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई हो, like share and comment and subscribe also, ठीक है। आपका सब्सक्राइब ही हमारी ताकत है। आप जितना सब्सक्राइब और शेयर करेंगे उतना हमको मोटिवेशन मिलता रहेगा और हम आपके लिए बेहतर से बेहतर करने की कोशिश करेंगे। इसलिए कृपया लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करें। Thank you class.